हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu ki Rasoi चैनल पर। तो फ्रेंड्स, मैं अपने होम टाउन आई हुई हूँ और यहाँ पर उतने मेरे पास केक के ऑर्डर्स नहीं है, बट मैं आपके साथ डेली नई नई रेसिपीज और डेकोरेशन शेयर कर रही हूँ और आज उसी कैटेगरी में फिर से आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और नई सी रेसिपी लाई हूँ। आजकल डिफरेंट फ्लेवर्स के केक्स चल रहे हैं, vanilla, pineapple, red velvet, kulfi, blue curacao, मावा। तो उसी में मैं आज आपके साथ rabdi kulfi premix बनाने का मेथड शेयर कर रही हूँ। अब आप सोचेंगे क्या इससे केक बनेगा? तो नहीं फ्रेंड्स, केक तो नहीं बनेगा, जल्दी उसकी रेसिपी भी शेयर करूंगी, बट इसको बना करके आप आराम से रबड़ी वगैरह बना सकते हैं और उसको केक की लेयरिंग में यूज करके एक डिफरेंट Flavour केक बना सकते हैं। और वहीं इस rabdi kulfi premix से आप दो मिनट के अंदर बच्चों को रबड़ी बनाकर दे सकते हैं एक डेजर्ट के रूप में, या फिर अभी गर्मियां आ रही हैं, छुट्टियों में खूब चीजों की डिमांड वो करेंगे तो आप उन्हें इंस्टेंट कुल्फी बनाकर दे सकते हैं। मतलब बनाने में तो दो तीन मिनट लगेगा आपको कुल्फी का मिक्सचर, बट जमने में तो पांच छह घंटा लगेगा। और साथ ही जो अमूल का ठंडा ठंडा दूध मार्केट में आता है ना, जिसे बच्चे जाते ही मॉल में फटाफट कहते हैं कि ये पीना है, ठंडा ठंडा यही पीना है, वो भी आप बना सकते हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, बहुत ही कम सामान के साथ। आप सोच रहे होंगे rabdi kulfi premix मतलब महंगे महंगे इंग्रेडिएंट्स होंगे, खूब देर तक दूध को पकाना होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। एक सिंपल सी ट्रिक और जुगाड़ जिसे बोलते हैं, उसकी मदद से मैं इस kulfi premix को बनाऊंगी बहुत ही कम खर्चे में। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, स्पेशली homebakers से, कि इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपके पास जल्दी ऐसे ऑर्डर आने वाले हैं जिसमें आपको rabdi kulfi देना होगा। मैं जल्दी अपने चैनल पर इसकी भी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो उसे भी देखिएगा। तो चलिए आज की इस मजेदार सी इंटरेस्टिंग रेसिपी को स्टार्ट करते हैं, जिससे हम एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन चार फायदे उठा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, rabdi kulfi premix बनाने के लिए ना हमें सारी ड्राई चीजें चाहिए होंगी। तो शुगर अगर कैरमलाइज करेंगे तो वो गीली हो जाएगी, तो उसको ड्राई अप करने के लिए मैंने फॉइल पेपर के ऊपर थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है। और यहाँ पर गैस पर पैन में मैंने आधा कप डाली है चीनी। ध्यान रखिएगा आपको पिसी हुई चीनी नहीं लेनी है, साबुत चीनी ही लेनी है और धीमी आंच पर चलाते हुए इसको कैरमलाइज करना है। शुरू में चीनी आपकी थोड़ी इस तरीके की दिखेगी, फिर वो ब्राउन मिक्सचर में बदल जाएगी। तुरंत आपको गैस को ऑफ कर देना है। और अब इस मिक्सचर को हमने जो फॉइल पेपर पर ग्रीस लगा के रखा है ना ऑयल का, उस पर डाल देना। और यहाँ ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, फॉइल आपकी उस तरीके की चीज पर हो जिससे कि वो चिपके नहीं। मैंने यहाँ रेक्सिन नीचे बिछा रखी थी और वो मेरी थोड़ी सी ना फॉइल के साथ चिपक गई थी, तो आप अपना ये नुकसान मत कीजिएगा, किसी वुडन टेबल के ऊपर ये काम कीजिएगा। और अब इसे हम कंप्लीटली ड्राई होने के लिए, ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, बट ध्यान रखिएगा इसको आपको फ्रिज में नहीं रखना है। अब आज के प्रीमिक्स को बनाने के लिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर चार ले रही हूँ ब्रेड के स्लाइस, और यही मेरी सुपर डुपर जुगाड़ है। ब्रेड हम सभी के घर में मिल जाएगी। मैंने यहाँ नॉर्मल व्हाइट ब्रेड लिया, आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। और इनके ना कॉर्नर्स को पहले कट कर लीजिएगा सो that ये ब्राउन पार्ट निकल जाए। अब ब्रेड के छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लूंगी। एक्चुअली हमें इसे मिक्सर में डाल करके ना पीसना है, और पीसना भी फ्रेंड्स ऐसे है कि बहुत ज्यादा देर तक मिक्सी को चलाना नहीं है, अदरवाइज इसका पेस्ट बन जाएगा, क्योंकि ब्रेड में थोड़ी बहुत नमी होती है। तो पल्स यानी कि बार बार ऑन ऑफ करके आपको इसे ग्राइंड करना है। तो ये कोर्स यानी कि दरदरी सी पिस गई है। अब इसको हम अपने फ्राइंग पैन में डाल करके थोड़ा सा इसे सौटे मतलब भून लेंगे, ताकि ये जो ब्रेड का मिक्सचर है ना वो ड्राई अप हो जाए और हमें बिल्कुल जैसे टोस्ट का चूरा होता है ना वैसा मिल जाए। आप वैसे टोस्ट वाला चूरा भी करके यूज कर सकते हैं, बट ब्रेड से अच्छा टेस्ट आएगा। तो बढ़िया से मैंने इसे भून लिया है धीमी आंच पर और ये अब करारा सा हो गया है। अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा लगभग वन फोर टी स्पून डाल दूंगी घी। आप बटर भी यूज कर सकते हैं और इसमें इसको अच्छे से मिक्स करके भूनना है। तो भूनते भूनते ना इसका कलर हल्का सा देखिए ब्राउन हो जाएगा और बस यही हमें चाहिए हमारे कुल्फी rabdi premix के लिए। तो बस अब गैस को कर देंगे ऑफ और इसे एकदम ठंडा कर लेंगे। ध्यान रखिएगा जितना आप अच्छे से ठंडा करेंगे ना आपके इस प्रीमिक्स की शेल्फ लाइफ अच्छी हो जाएगी। और यहाँ पर जो हमने शुगर को कैरमलाइज किया था ना फॉइल के ऊपर, वो भी ड्राई हो गया है। अब इसके भी पीसेस को तोड़ लेंगे और ये देखिए कितनी तेज आवाज में टूट रहा है, आपको बता नहीं सकती। और इसका भी हम मिक्सी में पाउडर बना लेंगे। तो देखिए अगर आप नॉर्मल चीनी डाल करके पाउडर बना करके इस प्रीमिक्स में डालते हैं ना तो उसका अलग ही टेस्ट आता, बट ये कर लेंगे ना तो कुल्फी में जो कैरमलाइज शुगर का टेस्ट आएगा ना वो मतलब सोने पे सुहागा ऐड कर देगा। तो इसको भी कर लेती हूँ ग्राइंड और ये देखिए कितना फाइन एकदम ऑफ वाइट येलो ही मान लीजिए आप पाउडर बन गया है शुगर कैरामल का। और ये नॉर्मल चीनी से ना काफी टेस्टी होता है और ऐसा डालने से ना आपके प्रीमिक्स की शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें हमने जो ब्रेड के चूरे को भून करके रखा हुआ है ना घी के साथ, वो ऐड करेंगे। और यहाँ पर देखिए कलर कितना बढ़िया आ गया है इसमें। अब इसके अंदर जो मिक्सी में हमने शुगर को कैरमलाइज करके पाउडर बनाया है ना वो सारा ऐड कर देंगे। तो जो आज मैं यहाँ पर प्रीमिक्स बना रही हूँ ना फ्रेंड्स, वो लगभग आपका 300 से 400 ग्राम के बीच में रेडी होगा। बट अगर आप ज्यादा बनाना चाहते हैं तो सारी चीजों को डबल कर लीजिएगा तो आपका ज्यादा बन जाएगा। अब इसके अंदर फ्रेंड्स मैं अपने 250 ml वाले कप से लगभग डेढ़ कप भर करके डालूंगी मिल्क पाउडर और इसी से हमारा जो काम है वो झटपट होगा, हमें दूध को घंटों चलाना नहीं होगा और हमारा इंस्टेंट प्रीमिक्स रेडी हो जाएगा। सारी चीजों को अच्छे से मैंने कर लिया है मिक्स और ये हो गया है रेडी। अब इसके अंदर फ्रेंड्स बढ़िया सा गाढ़ापन देने के लिए मैं यहाँ पर दो टेबल स्पून डाल रही हूँ कॉर्नफ्लावर। आप कॉर्न स्टार्च ऐड कर सकते हैं, अरारोट का पाउडर है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। बढ़िया से इसे भी कर लीजिएगा मिक्स। और क्योंकि ये rabdi kulfi premix है तो इसके अंदर कुछ ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी डालेंगे। तो मेरे पास बादाम, काजू, कुछ खरबूजे के बीज हैं, इलायची हैं, सूखे गुलाब की पत्तियां हैं, तो इनको छोटे-छोटे पीसेस में कट करके आप डाल सकते हैं। दरदरा सा मिक्सी में ग्राइंड करके भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया, इन सारी चीजों को मिक्सी में डाल करके ग्राइंड कर लिया है। बहुत बारीक पाउडर नहीं बनाया, थोड़ा सा दरदरा रखा है। और ये सारी चीजें हम अपने इस प्रीमिक्स में ऐड कर लेंगे। तो सोच सकते हैं फ्रेंड्स जो चीजें हमने इसमें डाली है ना उससे क्या टेस्ट और क्या Flavour आएगा। इलायची से Flavour आएगा, मिल्क पाउडर से इसमें टेस्ट आएगा, साथ ही ब्रेड क्रम्ब और कॉर्नफ्लावर की मदद से इसमें गाढ़ापन आएगा और घंटों का तामझाम हमारा बच जाएगा। और जब चाहे हम अपने बच्चों को rabdi kulfi या फिर ठंडा दूध दे सकते हैं। तो अभी घबराइए नहीं फ्रेंड्स, इस प्रीमिक्स को यूज करके सारा यूजेज भी इसका बताऊंगी कि कैसे आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले रबड़ी बनाना सिखाती हूँ। रबड़ी बनाने के लिए आपको एक पैन लेना होगा, उसके अंदर डालिए एक कप दूध, कैसा भी डाल दीजिएगा, फैट वाला बिना फैट वाला। और बस आधा कप डाल दीजिएगा ये rabdi kulfi premix. तो अभी बच्चों की गर्मियों की छुट्टियाँ आने वाली हैं फ्रेंड्स, और दिन भर वो कुछ ना कुछ डिमांड करते रहेंगे। मान लीजिए किसी दिन आपके बच्चों ने मांग ली रबड़ी, तो आप क्या करें, एक कप दूध लें, आधा कप डालें प्रीमिक्स, अच्छे से कर लें मिक्स और गैस पर लगभग दो से तीन मिनट तक बस इसे पकाएं ताकि ये हल्का सा गर्म हो जाए और इसके अंदर गाढ़ापन आ जाए। तो यहाँ पर देखिए मैं सारी चीजों को गैस पर ले आई हूँ और दो से तीन मिनट के अंदर हमारी बढ़िया बढ़िया रबड़ी तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए तीन मिनट के अंदर ही हमारे मिक्सचर में मोटे मोटे बबल्स आने शुरू हो गए हैं। तो गैस को कर देंगे ऑफ और आपके बच्चों को जैसे चाहें आप इसे सर्व कर सकते हैं। वैसे गर्मियों में तो ये ठंडी ठंडी अच्छी लगती है, तो बस इसे रूम टेम्परेचर पर आने दें, थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें और गाढ़ी गाढ़ी आपकी रबड़ी तैयार है। अभी आपके ऊपर है आप इसे कैसे सर्व करें, गरम करें, ठंडा करें, बच्चों को ऐसे ही दे दें या फिर मेरे बच्चों की तरह जैसे उनको पसंद है जलेबी के ऊपर डाल करके दें। और जो बेकर्स हैं वो इसे अपने केक की लेयरिंग में एज अ क्रश भी यूज कर सकते हैं, जिससे आपको एक अलग सा ही rabdi kulfi का Flavour मिलेगा। और जल्दी इसकी रेसिपी भी मैं पोस्ट करूंगी, तो ट्राई करना तो बनता है। अब मैं आपको इससे कुल्फी बनाना सिखाती हूँ। तो जो मिक्सचर मेरा बचा था ना, वो सारा ही मिक्सचर मैंने डाल दिया अपने मिक्सर जार में और इसको कर लेंगे ग्राइंड, क्योंकि कुल्फी में ना थोड़ा सा फाइन पेस्ट ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए बिल्कुल फाइन सा हमने इसे पीस लिया है और बस आपके पास कोई भी कुल्फी के मोल्ड हो या ग्लास कटोरी में भी आप इन्हें जमा सकते हैं। तो मेरे पास ये प्लास्टिक के कुछ कोन है, इसके अंदर मैं ये ग्राइंड किया हुआ मिक्सचर डाल दूंगी और बस फ्रीजर में दो से तीन घंटे आप सुबह बना करके रख दीजिए, दोपहर में आपके बच्चों को ठंडी ठंडी कुल्फी भी मिल जाएगी। और इसके अंदर स्टिक लगाने के लिए मैं क्या कर रही हूँ, फॉइल पेपर लगा रही हूँ, उसको रबर बैंड से स्टिक करके ना आइसक्रीम की स्टिक इसके अंदर इंसर्ट कर दूंगी ताकि वो बीच में ही रहे, क्योंकि मेरे पास ये जो मोल्ड है ना उसमें स्टिक्स नहीं है। तो चाकू से हल्का सा स्लिट कट किया है और ये मेरे पास स्पून थे वो मैंने इनके अंदर इंसर्ट कर दिए और बस पाँच से छह घंटे आप फ्रीजर में रखिए और आपकी कुल्फी तैयार हो जाएगी। और जब ये रेडी हो जाए तो बस इस रबर बैंड को हटाना है, थोड़ा सा शेक करना है और फटाफट से इसको डीमोल्ड करके बच्चों को दे देना है, उन्हें वेट नहीं कराना है। तो गर्मियों में फ्रेंड्स एक साथ दस बारह कुल्फी बनाकर फ्रीजर में रख दीजिए और दिन में दो तीन दिन में वो आराम से अपनी कुल्फी को एंजॉय करते रहेंगे। और इसकी शेल्फ लाइफ भी काफी अच्छी है। तो तैयार है बहुत ही मलाईदार टेस्टी टेस्टी गाढ़ी हमारी कुल्फी। तो इस तरीके से आप अपने बच्चों को कुल्फी दे सकते हो। और अभी कट करके भी दिखाती हूँ, रोल कट जैसे कुल्फी होती है, ये देखिए अंदर का टेक्सचर। तो ब्रेड की मदद से ना काफी अच्छा टेस्ट आ जाता है और ताम झाम जो होता है ना वो भी बच जाता है और, और ब्रेड और मिल्क पाउडर सबके घर में होता ही है। तो तैयार है ठंडी ठंडी कुल्फी। चलिए अब बनाते हैं बाजार में मिलने वाला जो अमूल जैसा ठंडा ठंडा दूध। तो उसके लिए एक कप दूध लिया है मैंने पैन में और पहले हमने rabdi kulfi बनाने के लिए आधा कप प्रीमिक्स लिया था, बट दूध बनाने के लिए हमें एक चौथाई कप ये प्रीमिक्स लेना है क्योंकि दूध थोड़ा पतला होता है। अच्छे से कर लेंगे इसे मिक्स और गैस पर इसे लगभग दो से तीन मिनट तक फिर से पकाएंगे। थोड़ा सा इसमें गाढ़ापन आ जाए और इसके अंदर सारे फ्लेवर्स डेवलप हो जाए। ये गाढ़ा बहुत ज्यादा नहीं होगा क्योंकि हमने इसमें प्रीमिक्स थोड़ा कम डाला है। और जैसे ही इसमें दो से तीन बॉयल आ जाए गैस को आप ऑफ कर दीजिएगा। अगर आपके बच्चे ऐसे ही पीना पसंद करते हैं तो आप ऐसे दे दीजिए, नहीं तो इसे छान करके भी दे सकते हैं। वैसे ड्राई फ्रूट्स वगैरह आएंगे तो अच्छा ही लगेगा। और इसे अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा, ग्लास में डाल करके आप फ्रिज में भी रख सकते हैं और आपके पास कोई ऐसी बॉटल हो तो उसमें डाल दीजिएगा। मेरे पास तो कोई बॉटल नहीं थी, यूज एंड थ्रो वाली बॉटल ही थी जूस पीने की, उसी में मैंने डाल दिया है जस्ट आपको दिखाने के लिए। आप ग्लास में भी सर्व कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो हमारा ठंडा ठंडा दूध भी तैयार हो गया। तो है ना फ्रेंड्स, कमाल की रेसिपी। एक ही प्रीमिक्स से आप बहुत सारी चीजें बनाकर दे सकते हैं, वो भी झटपट, बिना किसी तामझाम के, कम खर्च में। तो आज की रेसिपी जरूर से जरूर ट्राई कीजिएगा और मुझे पता है कई लोग तो जा भी चुके हैं ट्राई करने, और इस प्रीमिक्स को आप आराम से चार महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो देरी किस बात की फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और रोजाना नई नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज, नई नई केक की डेकोरेशंस और तमाम DIYs, हैक्स वगैरह देखने के लिए Taramadhu ki Rasoi को विजिट करते रहिएगा। और हाँ, डेली इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स देखने हैं तो उसके लिए तारा मधु डायरीज देखिएगा। तो चलिए कल मिलेंगे। सो बाय बाय, टेक केयर।